सबस्राइब करता हूं मैं यहां क्लास में यह बताता हूं कि कॉंसमें पूछे जा रहें उसके बात करते हैं तो आज वाइनोमियल त्योरम पर बात करने जा तो इसका जो पीडिया मिलेगा जहां आप यह क्लास देख रहे हैं तो उसके डिस्क्राइब करोगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जॉइन हो जाओगे और वह जॉइन होने के बाद मैं आपको वहां पर इसकी पीडिया मिल जाएगी दूसरी चीज के प्रार रहा है तो कि चल रहा है तो आज देखेंगे सम व सब्सक्राइब रिजल्ट्स औफ बाइनोम्य थ्योरम सब्सक्राइब बाइनोमियल से जानेंगे तो हैडिंग डालेंगे बच्चो लिए अ कि सम्ट फैक्ट्स आज इसे जानेंगे एंड रिजल्ट्स आज इसे जानेंगे बाइनॉमियल थे हो रहा हम को बच्चों को बड़ी दिक्कत आती ही कोईश्चन करने में सॉल्फ करने में तो मैं आपको ऐसा सीधा-सीधा रास्ता बता हूँगा सीधे-सीधे रास्ते पाप अपे एन्सियार का रिजल्ट क्या होता है भी टोनों के दोनों किसके होते हैं फैक्टोरियल के साइन होते हैं तो फाक्टोरियल एन अपउन पार्टॉरियल n-r into factorial r क्लिए रहे हैं क्या बेटा factorial n upon factorial n-r into factorial r और कैसे denote कर सकते हैं factorial n upon factorial n-r into factorial r हम ऐसे denote कर सकते हैं बड़े काम की चीज़ है पर direct याद रखना है कुछ नहीं करना है इसमें जाता है direct याद रखना है इसका result क्या बेटा n-c-r क्या होगा factorial n upon factorial n-r into factorial equal to या तो मैंने factorial के दो sign बता दियें कोई दिक्कत नहीं यह हो गया पहला result यह क्या हो गया पहला result हो गया यह अब दूसरा result देखेंगे दूसरा result होता है n-c-a equal to n-c-b इसके दो result आते हैं there are two results क्या बेटा there are there are two results there are two results there are two results कौन-कौन से होते हैं बेटा वो दो result एक तो होता है a is equal to b होता है दूसरा होता है और a plus b equal to होता है बेटा n- ठीक है ना यह जब दूसरा result पढ़ा हमने n-c-a equal to n-c-b तो इसके दो result होते है a equal to b और a plus b equal to n होता है थोड़ा सा हम इसी पर बात करेंगे आगे को बढ़ेंगे तो देखो जब यह दूसरा result में लिख रा था तो आपने देखा दूसरे result में बेटा कि n-c-a equal to n-c-b मैंने बताया था और इसके दो result होते है sir a equal to b एक तो यह होता है और sir a plus b equal to n दूसरा result यह होता है दो result देखे हमने इसके तो अगर मैं यहाँ से आप से ऐसे कह दूँ बेटा कि यहाँ से b equal to क्या हो जाएगा n-a तो आप एक काम करो b की value यहाँ put कर दो तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पे sir हमें यहाँ पे n-c-a is equal to मिल जाएगा n-c-b की value n-a तो यह भी हो जाता है इसी के पुल क्या रख सकते हो बेटा आपको n-c-b ठीक है और यह try करते हैं हम first volume है जब first volume करेंगे try इसको तो आप first वाला क्या था n-c-r equal to n-c-n-r हो जाएगा equal to factorial n upon factorial n-r into factorial r यह हो जाएगी कहानी ठीक है कोई दिक्कत है तो परेशा नहीं है तो बता सकते हो आप मुझे ठीक है यह होगी बिटार तो अभी तक हमने दो result देखें n-c-r का n-c-r क्या होता है n-c-r कोई क्या बोल सकते है n-c-n-r बोल सकते है factorial n upon factorial n-r into factorial r दूसरा result देखा हमने n-c-a equal to n-c-b और इसके दो result होते हैं a equal to b और a plus b equal to n b की value निकाली हमने n-a a तो b की जगाँ पुट कर दी तो n-c-a equal to n-c-n-a कर दिया ठीक है और वही उसी pattern पर हमने n-c-r equal to n-c-n-r equal to factorial n upon factorial n-r into factorial r बड़े बहतरीन question आते हैं और मैं वही concept कराता हूं जहां से question आते हैं ठीक है ना ज्यादा इदर उदर नहीं कराता मैं हैं वही concept कराता हूं जहां से question बनते हैं ठीक है तो आप इस class को regular ले सकते हो और प्र विए सिरके questions की class भी चल रही है separate ठीक है चलिए देखो बटा यहां पर कुछ चीट देखेंगे जैसे हमने पढ़ा n-c-r equal to n-c-n-r सर यह होता है factorial n upon factorial n-r into factorial r अभी just हमने यह देखा है और इसके बाद करेंगे पहले इसको समझेंगे देन उसके बाद हम बिटा आगे बढ़ पाएंगे जब तक इस चीज को समझ नहीं पाएंगे तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे अगर मैं आपसे कहूं बिटा यहां पर r equal to 0 रखो जा रखो r equal to 0 रखो तो आप कहेंगे सर यह बनेगा r equal to 0 में रखोंगा तो यह बनेगा सर n-c-0 equal to n-c-n बनेगा और परावर क्या हो जाएगा बिटा आर की वेली 0 तो यह factorial n upon factorial n और यह क्या जाएगा 1 आ जाएगा क्या जाएगा 1 आ जाएगा समझ आया नहीं आया क्या जाएगा 1 आ जाएगा ठीक है ऐसे अगर मैं आपसे कहूं कि बिटा r equal to 1 रखो तो कितना r equal to 1 रखो तो आप कहेंगे सर r equal to 1 रखोंगा तो यह हो जाएगा n-c1 equal to n-c-n-1 और इसे open it करोगे बिटा r equal to 1 तो factorial n है फैक् n-1 तो इसे open करोगे n into n-1 आएगा तो उससे कट जाएगा तो पिटा यह क्या जाएगा n आ जाएगा n आ जाएगा ठीक है बात समझ में नहीं नहीं आ रही है नहीं आ रही है nc1 equal to n-1 क्या हो जाएगा n हो जाएगा अगर मैं आपसे कहूँ के r equal to 2 रखके देखो बिटा तो आप क्या सोच रहे होंगे आप यही सोच रहे होंगे न बिटा कि nc2 equal to nc n-2 तो यह क्या होगा इसे open करेंगे तो यह दो बार open कर रहा है तो बिटा n into n-1 क्या n-1 दो बार ही तो open कर रहा है तो नीचे क्या बिटा फैक्टोरियल 2 आ जाएगा ठीक है अगर ऐसी मैं अगर आपसे यह कहूँ कि बिटा r equal to 3 रखो तो जरा तो आप कहेंगे सर जब मैं r equal to 3 रखोंगा तो nc3 होगा और यह होगा सर ncn-3 होगा अब तीन बार खोल तो इसे ठीक है ना तीन बार पीछे को खोल तो कितना into n-1 into n-2 upon factorial 3 आ जाएगा ठीक है ऐसी अगर मेरे प्यारे बच्चों मैं कहूँ बिटा r is equal to 4 रखो तो आप कह रहे होंगे सर अगर मैं यहाँ पे nc4 हो जाएगा equal to ncn-4 हो जाएगा यह हो जाएगा बिटा चार बार पीछे को खोल दो चे एन into n-1 into n-2 into n-3 upon में क्या जाएगा factorial 4 आ जाएगा अपन में क्या जाएगा पीटा factorial 4 आ जाएगा क्या जाएगा चार जाएगा ठीक है समझ में आ रहा है ना धीरे-धीर है ठीक है समझते चले जाओ अब यहाँ पर example करके देखते बिटा example लेते हैं अगर मैं कहूं यहाँ पर example की बात करूँ आप से example की अगर मैं बात करूँ तो देखो पहला अगर मैं कूंपिटर टैंसी जीरो दूसरा टैंसी वन तीसरा टैंसी टू जौथा टैंसी थ्री पांच मांट टैंसी फूर जा बिटा टैंसी फूर इन्हें सोट आउट करो कि कैसे करें सर बिटा टैंसी जीरो क्या हो जाएगा टैंसी टैन हो जाएगा और इसकी वेल्यू कितनी होती है वन होती है इसकी value कितनी होती है इंदर से इसकी वेली कितनी होती है वन ऐसी 10-1 क्या हो जाए गा टैन आजाएगा 10-9 यानि कि इन दोनों का difference एक हो ठीकर तो यह कितना जाएगा सर यह कितना जाएगा वह एद आ जाएगा तो टैन ही आप इससे देखो इसे क्या लिख सकते हैं सब्सक्राइब क्या लिख सकते हैं तो मैंने का यह दो बार पीछों को ओपन करना है तो तस गुड़ा नो बटे फैक्टोरियल दो दो जाएगा दो पंजन तस तो यह 45 आप यहां पर देखें यह क्या हो जाएगा तैन सी 7 हो ठीक है और अपन में क्या जागा फैक्टोरिय थी थी तीन दूनी 6 तो तीन तीन दो नो दो चौक 8 तो चार तिया 12 120 तो यह कितना जाएगा पीटा 120 आज जाएगा पॉइंट टैजाएगा कितना जाएंगा रहे हैं ऐसी इसे वोपन करना है तो इसे क्या लिख सकते हैं और यह चार बार पीछ खोलना है तो तेइन इन्टू नइन्टीट इन्टूएं इन्टू सेवन डिवाइट एक्टव क्षारियल चार थैतलिय बारद दोनी 24 और चौविसist चौवीसज आते 210 आ जाएगा कितना जाएगा यह 210 लिए तो यह इतना उख्येंगे कैं पहले तो हाप इतना काम सीखेंगे यह में जो कॉषिशन आते जिन को अग्याग्याद कौनसप sellers भी यह कौणसप्त शेह पॉशिशन भी है तिक आपको एक चीज और याद रखनी होगी इसमें थोड़ी सी क्या थोड़ी सी याद रखनी होगी कि जैसे मैं हो बिटा या फाक्टोरियल जीरो की इंपि में पेल्फ हैं फाक््टोर्यव 2 हो जाएगी तो यह हो जाएगी 24 अगर मैं काव। की वेल्यों तो फटा 5 4 इंटू 3 2 इंटू 1 2 इंटू 1 तो यह कितनी हो जाएगी पिटा 120 हो जाएगी ऐसी ही ओपन कर दो पिटा 6 multiply by 5 तो यह बन जासे आपका 720 ऐसी मैं काव। ऐस्टारियोटे विलेंगे इस से इताना बन जाएगा पचांस चालीज सेंगा इसा से आपका काम भी हो जाना है अगले क्षाइशं में मिलेंगे हम इस से रिगार्डिंग कैसे बनते हैं जैसे रिजल एंसी एकोल टो फेकोल खीक्षान अच्छा लग रहा है तो से से लाइक और शियर करो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लो डिफेंस एकटमी दैरादून को ठीक है ना अगर पेपर क्रेक करना है तो ठीक है तो चलो तो फिर मिलते बेड़ा नेक्स क्लास में आज के लिए इतना ही रखेंगे थैंक यू सो मच जैहिन जैवालत